जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel में। तो साथियों जल्दी से एक बार वीडियो को लाइक कर दें और आज दोस्तों अपनी ये क्लास शुरू हो चुकी है, ठीक है। अपनी ये फ्री सेशन चलता है बहुत बढ़िया तरीके से, तो सभी लोग जल्दी से एक बार लाइक करें और ये Self Study Classes का ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं, नीचे लिंक दी है Self Study Classes की, तो आप इसको दोस्तों डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आपके लिए दोस्तों एक कोर्स लॉन्च किए गए। ऐप जब आपका डाउनलोड हो जाए तो ऐप में आपको पता चलेगा कि यहाँ पर आपके लिए हिंदी साहित्य की डेली टेस्ट सीरीज चल रही है, वैलिडिटीज़ की एक बार से सुबह है, रोज़ सुबह आठ बजे दोस्तों ये टेस्ट आता है आपके पास, ठीक है। तो ये ऐप में आता है। हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स बारह सौ में, जिसमें मात्र दोस्तों आपके लिए लाइव क्लासें भी रहती हैं और आपके लिए रिकॉर्डेड कोर्स भी रहता है। ट्रिकी वीडियो, डाउट्स वाले वीडियो, टॉपिक वाइज टेस्ट, ये सब कुछ आपके लिए करवाया जाता है। अगर आप TGT, PGT, ltgradepgtrpsc या मास्टर कैडर आदि एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और हिंदी साहित्य आपका सब्जेक्ट है तो इस वाले कोर्स में आप एडमिशन ले सकते हैं आज ही बारह सौ में, ठीक है। और हिंदी साहित्य के भारतेंदु युग की अगर आपको पीडीएफ नोट्स चाहिए, हिंदी साहित्य के भारतेंदु युग की, तो ये पीडीएफ नोट्स वाला कोर्स मात्र दो सौ पाँच में आप खरीद सकते हैं। इसका आप प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। हिंदी साहित्य के आदिकाल, भक्तिकाल और रीतिकाल, इनके अगर पीडीएफ नोट्स आपको चाहिए तो ये सात सौ पचास में दोस्तों इसका आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, ठीक है। इस कोर्स को आप परचेस कर सकते हैं। रीतिकाल की पीडीएफ मात्र दो सौ रुपये में आप इसका प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। भक्तिकाल की पीडीएफ दो सौ पचहत्तर में दोस्तों इसकी भी आप पीडीएफ प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। तो जिनको भी इस प्रकार से नोट्स की जरूरत है और प्रिंट आउट निकलवाना है वो इन कोर्सों को दोस्तों आप परचेस कर सकते हैं। आदिकाल, छायावाद, भक्तिकाल, रीतिकाल, इन सब की पीडीएफ को आप दोस्तों क्या कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं और दोस्तों आराम से पढ़ सकते हैं, इनको आप परचेस करें, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का इस सेशन। कल अपन ने पढ़ लिया था कि हिंदी का प्रथम वृत्त संग्रह कौन सा है। अब आपको पता है दोस्तों हिंदी का प्रथम वृत्त संग्रह कौन सा है, तो शिवसिंह सेंगर के बारे में अपन जानते हैं, जिन्होंने हिंदी का, हिंदी में हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास लिखा। किसने लिखा? शिवसिंह सेंगर ने लिखा। इनके द्वारा संकलित शिवसिंह सरोज, शिवसिंह सरोज के रचनाकार कौन है? तो शिवसिंह सरोज के रचनाकार हैं शिवसिंह सेंगर, ठीक है। और ये हिंदी का प्रथम वृत्त संग्रह है दोस्तों, कौन सा? शिवसिंह सरोज, ठीक है। वृत्त संग्रहों में सबसे बृहदाकार और सबसे महत्वपूर्ण संग्रह मिश्र बंधुओं का मिश्र बंधु विनोद है। अब मिश्र बंधु विनोद के बारे में आपको क्वेश्चन लिखना है कि मिश्र बंधु विनोद का रचना काल क्या है, कितने भागों में ये प्रसारित है, मिश्र बंधु कितने भाई थे उनके नाम लिखना है। मिश्र बंधु विनोद जो है दोस्तों इसमें कितने कवियों का उल्लेख मिलता है। ऐसे करके जितने भी क्वेश्चन इसके बनते हैं वो आपको कमेंट में लिखना है मिश्र बंधु के बारे में, मिश्र बंधु विनोद के बारे में, ठीक है। इसके पहले इन्होंने दोस्तों 1910 में एक ग्रंथ लिखा था जिसका नाम था हिंदी नवरत्न। क्या नाम था? हिंदी नवरत्न, जिसको अपन ने पढ़ लिया, ठीक है। अब बात करें एफ ई के ई, एफ ई के ई ने हिस्ट्री ऑफ हिंदी लिटरेचर, ये ग्रंथ आपसे पूछा जाता है। हिंदी की शैशवावस्था के वृत्तों का वर्णन किया और हिंदी साहित्य में उठने वाले महत्वपूर्ण आंदोलनों को काल विभाजन का आधार बनाया। ये क्वेश्चन आता है दोस्तों। अब आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हिंदी साहित्य में उठने वाले आंदोलनों को काल विभाजन का आधार किसने बनाया, तो आंदोलनों को काल विभाजन का जो आधार बनाया दोस्तों वो किसने बनाया? एफ ई के ने बनाया। और इनके ग्रंथ का नाम क्या था? तो हिस्ट्री ऑफ हिंदी लिटरेचर। अब आपसे पूछा जाएगा कि हिस्ट्री ऑफ हिंदी लिटरेचर इसके रचनाकार कौन है, तो आप क्या बताओगे? A history of Hindi literature के रचनाकार हैं एफ ई के। और इस इन एफ ई के ने दोस्तों क्या किया था? ये आंदोलनों को काल विभाजन का आधार बनाया था, ठीक है, इनको याद रख लेना। फिर उसके बाद एडविन ग्रीव्स ने a sketch of Hindi literature, देखो इसमें आप बड़े कंफ्यूज होते हो, a history of Hindi literature, history और यहां पर स्केच दिया है, स्केच, ठीक है। एक क्वेश्चन आया था दोस्तों tgt या PGT में किस में आया था, a sketch of Hindi literature, इसके रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार एडविन ग्रीव्स हैं। अपन ने पढ़ा था कि अपन को स्केच बनाना है, काय का स्केच बनाना, WhatsApp ग्रुप में आप जुड़े होते हैं, WhatsApp ग्रुप पे आपने देखा होगा, तो WhatsApp ग्रुप में एक एडमिन होता है, एडमिन, तो अपन को एडमिन का क्या बनाना है? स्केच बनाना है। तो एडमिन से बनेगा एडविन, एडविन, और एडमिन का क्या बनाना है अपन को? स्केच। तो स्केच आया यहां पर, समझ जाना कि स्केच अपन को एडमिन का बनाना, इसलिए एडविन ग्रीव्स का ग्रंथ है। और history of Hindi literature F E K ही है, एफ ई के ही है। इनको ये दोनों ग्रंथ है दोस्तों, इसको अपन को याद रख लेना। के ई से बनेगा कोई, कोई हिस्ट्री पढ़ेगा, कोई हिस्ट्री पढ़ेगा और कोई ज्योग्राफी पढ़ेगा। अपन ने पढ़ा था ना कि हिस्ट्री और ज्योग्राफी बड़ी बेवफा, रात में पढ़ी और दिन में सफा। तो कोई, कोई क्या करेगा, कोई हिस्ट्री पढ़ेगा और एडमिन का हमें स्केच बनाना है, ऐसे अपन को याद कर लेना, बिल्कुल सही है, ठीक है। अब यहां पर आते हैं कि दोस्तों a sketch of Hindi literature नामक साहित्य इतिहास लिखा और इसमें इन्होंने हिंदी साहित्य के पांच भाग किए। कितने भाग किए? पांच भाग। धार्मिक काल को दो भागों में विभाजित किया और हिंदी के भविष्य का एक सुंदर अध्याय इन्होंने क्या किया, लिखा। ठीक है, तो ये दोनों के दोनों ग्रंथ आपको याद हो जाते हैं, इनको याद कर लेना। जिन भी साथियों ने self study classes app download नहीं किया वो ऐप को डाउनलोड कर लें। और आचार्य शुक्ल द्वारा हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन का कार्य प्रशस्त कर दिए जाने के उपरांत उन्हीं की प्रणाली पर कई बड़े इतिहास प्रस्तुत किए गए, जिनमें कुछ इस प्रकार से हैं दोस्तों। सूर्यकांत शास्त्री कृत हिंदी साहित्य का विवेचनात्मक इतिहास। आपको पता होगा दोस्तों, हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास किसने लिखा? तो हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक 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 इतिहास किसने लिखा था? राम कुमार वर्मा ने। लेकिन हिंदी साहित्य का विवेचनात्मक इतिहास, तो विवेचनात्मक इतिहास किसने लिखा? ये विवेचनात्मक इतिहास सूर्यकांत शास्त्री ने। अब एक चीज बताओ कि विवेचना कौन करेगा? जो सूर्य के जैसा तपा होगा, या विवेचना करने, किसी की विवेचना करने के लिए हमें सूर्य जैसा तपना पड़ेगा, तभी आप किसी की विवेचना कर पाओगे। तो हिंदी साहित्य का विवेचनात्मक इतिहास लिखा किसने? सूर्यकांत शास्त्री ने। प्रमुख कवियों पर लंबी एवं तुलनात्मक समीक्षाएं प्रस्तुत की और सामान्य कवियों का दोस्तों इसमें विवरण संक्षेप में है, इसको याद रख लेना। श्याम सुंदर दास कृत हिंदी भाषा और साहित्य में, हिंदी भाषा और साहित्य में हिंदी भाषा भाग के छह अध्याय हैं और हिंदी साहित्य वाले भाग में दस। हिंदी साहित्य में विशिष्ट धाराओं का इसमें वर्णन अधोपांत है दोस्तों। तो हिंदी भाषा और साहित्य ग्रंथ किसने लिखा? हिंदी भाषा और साहित्य ये श्याम सुंदर दास ने लिखा। अभी आपसे पूछा जाएगा तो आप लोग तैयार रहना। रमा शंकर शुक्ल रसाल की बात करें तो हिंदी साहित्य का इतिहास संवत 1988, इससे पूर्व लिखे गए साहित्य इतिहासों में एक पुस्तक के रूप में यह सबसे बड़ा था दोस्तों। कौन सा? हिंदी साहित्य का इतिहास रमा शंकर शुक्ल रसाल ने 1988 में। ठीक है, अयोध्या से उपाध्याय हरिऔध ने भी लिखा दोस्तों हिंदी भाषा और साहित्य का विकास, हिंदी भाषा और साहित्य का विकास 1931 में, और कवियों की भाषा के संबंध में विशेष इसमें क्या है, उल्लेख है। तो यहां पर बहुत सारे लोग क्या होते हैं, कंफ्यूज होते हैं। हिंदी भाषा और साहित्य का विकास, इसके लेखक कौन है? तो हिंदी भाषा और साहित्य का विकास के लेखक कौन है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। ये वही अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध हैं जो द्विवेदी काल के माने जाते, द्विवेदी युग के माने जाते हैं, और इन्होंने खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य लिखा था जिसका नाम था दोस्तों क्या? प्रिय प्रवास। क्या नाम था? प्रिय प्रवास। ठीक है, तो ये अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध हैं। इन्होंने ग्रंथ लिखा हिंदी भाषा और साहित्य का इतिहास उन्नीस में 1931 में लिखा, ठीक है। डॉक्टर रामकुमार वर्मा की बात कर लो, इन्होंने हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास लिखा, ये सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अब ये क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार कि हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास के लेखक कौन है, तो आलोचनात्मक इतिहास रामकुमार वर्मा ने, रामकुमार वर्मा ने लिखा। लेकिन इसका सन भी पूछा जाता है कि ये कब लिखा हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास, तो ये 1938 याद रख लेना। बोले आलोचना के लिए अड़ गए, आलोचना के लिए अड़ गए तो अड़ से क्या बनेगा 38, और अपनी विस्तृत सामग्री और श्रेष्ठ प्रस्तुति के कारण ख्याति प्राप्त है। इसमें आदिकाल और भक्ति काल का ही उल्लेख है। इसका प्रस्तावित दूसरा खंड अभी तक नहीं लिखा जा सका, इसको अपन को याद कर लेना। तो डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास लिखा और वो लिखा 1938 में। 1938 में मिश्र बंधु कृत हिंदी साहित्य का इतिहास मिश्र बंधु विनोद का ही संक्षिप्त रूप है दोस्तों, ये भी अपन को याद रख लेना है, ठीक है। तो आपसे याद रख लेना कि ये जो हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास इन्होंने लिखा, ये ग्रंथ अधूरा ग्रंथ था क्योंकि इसमें मात्र भक्ति काल तक ही वर्णन मिलता है दोस्तों। इसमें इन्होंने भक्ति काल तक का ही जो है विवरण दिया है, वर्णन किया है। तो ये हिंदी साहित्य का आलोचना, अब आपसे कभी-कभी पूछा जाएगा कि बताइए कौन सा अधूरा ग्रंथ है, तो अधूरा ग्रंथ है हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास, इसको याद रखोगे 1938 का है, डॉक्टर रामकुमार वर्मा का है। एक क्वेश्चन आपसे हम पूछ रहे हैं कि डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने हिंदी का प्रथम कवि किससे स्वीकार किया है या फिर किससे माना है, जल्दी से कमेंट में लिखें। उसके बाद विश्व भारती के अहिंदी भाषी साहित्यिकों को हिंदी साहित्य का परिचय कराने हेतु हजारी प्रसाद द्विवेदी ने जो व्याख्यान दिए उन्हें संशोधित परिवर्धित करके हिंदी साहित्य की भूमिका पुस्तक के रूप में 1940 ईस्वी में प्रकाशित हुई। साहित्य इतिहास के अध्ययन के लिए जिस अंतर्दृष्टि की आवश्यकता होती है वह इस ग्रंथ में अधोपांत मिलती है और इसमें हिंदी साहित्य को अखिल भारतीय साहित्य से संबंध करने का प्रयास किया गया। तो ये अपन ने पढ़ा कि हिंदी साहित्य की भूमिका के लेखक कौन है, ये क्वेश्चन आपका आता है। तो हिंदी साहित्य की भूमिका इसके लेखक कौन है दोस्तों, इसके लेखक हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी, ठीक है। अब अपन ने पढ़ा था कि सर हजारी की भूमिका 40 की हो गई, भूमिका, भूमिका कोई लड़की का नाम है और बोले हजारी की भूमिका 40 की हो गई, 40 की, तो हजारी से बनेगा हजारी प्रसाद द्विवेदी और भूमिका से बनेगा हिंदी साहित्य की भूमिका, और 40 की हो गई तो 1940 इसका रचना काल हो जाएगा। दोनों चीजें अपन को याद हो जाएंगी कि हजारी की भूमिका 40 की हो गई, इसको याद कर लेना, ठीक है। उसके बाद डॉक्टर लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने आधुनिक हिंदी साहित्य, आधुनिक हिंदी साहित्य नामक साहित्य इतिहास का प्रणयन किया और 1850 ईस्वी से 1900 ईस्वी तक के साहित्य विकास की शोध परक अध्ययन सामग्री उपलब्ध की। अब आप लोग तैयार हो जाएं, कौन सा ग्रंथ किसने लिखा है वो आपसे पूछा जाएगा। तो क्या सभी लोग तैयार हैं? बहुत अच्छे से दोस्तों आपको यहाँ पर पढ़ना है, निरंतर क्लास अटेंड करनी है रात्रि नौ बजे, ठीक है, और इसी प्रकार से पढ़ते जाना है। जिन भी साथियों को और विस्तृत पढ़ना है, बहुत अच्छे से ट्रिक से पढ़ना है, वो Self Study Classes ऐप डाउनलोड कर लें। वहां पर बारह सौ का कोर्स रखा गया है बारह महीने का, उसमें आप लोग एडमिशन ले लें और वहां पर आपको बहुत अच्छे से ट्रिकी तरीके से और विस्तृत अध्ययन तरीके से टॉपिक वाइज टेस्ट करवाकर आपको अध्ययन करवाया जाता है, लाइव क्लासें प्लस रिकॉर्डेड क्लासों के माध्यम से, ठीक है। तो अब आपको यहां पर बताना है कि हिंदी का प्रथम वृत्त संग्रह कौन सा है। हिंदी का प्रथम वृत्त संग्रह बताना है कि किस ग्रंथ को हिंदी का प्रथम वृत्त संग्रह माना जाता है। जल्दी से आपका कमेंट आना चाहिए एक बार, और जल्दी से लाइक भी आपको करना है। बताएं हिंदी का प्रथम वृत्त संग्रह कौन सा है, बताएं जल्दी से। और आपने उत्तर लगाया है कि सर वृत्त संग्रह की अगर आप बात करोगे तो ये हिंदी का प्रथम वृत्त संग्रह माना जाता है शिव सिंह सरोज को, शिव सिंह सरोज को माना जाता है। अब शिव सिंह सरोज का रचना काल क्या है वो भी आपको कमेंट में लिखना है। शिव सिंह सरोज का रचना काल क्या है वो भी आप कमेंट में जल्दी से लिखिए, और उसके बाद आगे बढ़ेंगे, मिश्र बंधु की बात करेंगे कि सर ये तीन भाई थे, ठीक है, गणेश श्याम सुखदेव या श्याम गणेश सुखदेव, इस प्रकार से। तो गणेश श्याम सुखदेव ये मिश्र बंधु तीन भाई थे और मिश्र बंधु विनोद की इन्होंने रचना की थी। मिश्र बंधु विनोद की रचना इन्होंने चार भागों में की थी। प्रथम तीन भाग इनके उन्नीस सौ तेरह में, चतुर्थ भाग उन्नीस सौ चौंतीस में प्रकाशित हुआ और इन्होंने इसके पहले उन्नीस सौ दस में एक ग्रंथ लिखा था जिस ग्रंथ का नाम था हिंदी नवरत्न। हिंदी नवरत्न याद रख लेना, कई बार पूछा गया। नौ से बनेगा नौ और नौ में एक प्लस कर लो तो हो जाएगा दस। तो उन्नीस सौ दस में एक ग्रंथ लिखा गया हिंदी नवरत्न, इसको याद रखो। फिर आपसे पूछा जाएगा history of Hindi literature, a history of Hindi literature के रचनाकार कौन है? तो a history of Hindi literature F E K, F E K A a history of Hindi literature इसके रचनाकार माने जाते हैं, इसको अपन को याद कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आए दोस्तों a sketch of Hindi literature. तो यहां पर अपन ने आ हिस्ट्री पढ़ा था, तो हिस्ट्री अपन ने पढ़ा था कि कोई हिस्ट्री पढ़ेगा, है ना, इसको अपन को याद रख लेना है, ठीक है। तो आपको याद रखोगे a history of Hindi literature F E K, और a sketch of Hindi literature, a sketch of Hindi literature Edwin Greaves, a sketch of Hindi literature Edwin Greaves, क्योंकि स्केच तो हमें एडविन का बनाना है, अपने एडविन का बनाना है, सभी लोग बनाएँगे, ठीक है। उसके बाद आपको बताना है कि हिंदी साहित्य का विवेचनात्मक इतिहास किसने लिखा, हिंदी साहित्य का विवेचनात्मक इतिहास किसने लिखा, जल्दी बताइए। हिंदी साहित्य का विवेचनात्मक इतिहास किसने लिखा, आपको कमेंट में लिखना है। जल्दी से एक बार लाइक करना है, इसी प्रकार से पढ़ते रहना है, रिवीजन करते रहना है, आगे बढ़ना है। हिंदी साहित्य का विवेचनात्मक इतिहास किसने लिखा है? कुरैशी जी बताएं, कौन बता रहा है सबसे पहले देखते हैं, जल्दी से बताएं। विद्यावती जी, सीता देवी जी बताइए। और ऐसे कौन से साथी हैं जिन्होंने Self Study Classes में एडमिशन नहीं लिया है? एक दिसंबर से आपका न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है, एक दिसंबर से। अभी आपकी रनिंग क्लासें चल रही हैं, आपको रनिंग क्लासें भी मिलेंगी अगर अभी एडमिशन लेते हैं। साथ ही एक दिसंबर से शुरुआत से पढ़ने को मिलेगा लाइव क्लासों में, और साथ ही रिकॉर्डेड कोर्स तो आपको आज इस, आज से ही मिल जाएगा पूरा का पूरा शुरुआत से, ठीक है। तो बिल्कुल सही आंसर बताया है नैमी जैफ जी कि सर हिंदी साहित्य का विवेचनात्मक इतिहास लिखा है सूर्यकांत शास्त्री ने, सूर्यकांत शास्त्री ने। फिर उसके बाद आपको बताना है दोस्तों, आपको बताना है कि हिंदी भाषा और साहित्य में इन्होंने दोस्तों इसके जो लेखक हैं वो श्याम सुंदर दास हैं, ठीक है। और रमाशंकर सुकाल रसाल का हिंदी साहित्य का इतिहास ये भी याद रख लेना। और दोस्तों अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की बात करें तो हिंदी भाषा और साहित्य का विकास इन्होंने लिखा। लेकिन क्वेश्चन अभी यहां तक खत्म नहीं हुआ, आपको बताना है कि अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की तीन रचनाएं बताइए। तीन रचनाएं आपने द्विवेदी युग पढ़ा होगा दोस्तों, पहले से भी आप लोग बहुत बार पढ़ चुके हैं। तो द्विवेदी युग आपने पढ़ा है, ठीक है। तो द्विवेदी युग जो आपने पढ़ा है उसमें आपको पता होगा कि इसमें अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध हैं जो कि खड़ी बोली के प्रथम महाकवि माने जाते हैं। आपको बताना इनकी तीन रचनाएं लिखनी है, जल्दी से लिखिए। बात कर लेते डॉक्टर रामकुमार वर्मा की। डॉक्टर रामकुमार वर्मा का जन्म हुआ था दोस्तों 1905 में, 1905 में इनका जन्म हुआ था रामकुमार वर्मा का, और ये छायावादी कवि माने जाते हैं। कौन? रामकुमार वर्मा। आलोचक भी माने जाते हैं, ऐतिहासिक ग्रंथ भी इन्होंने लिखा और इन्होंने हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास लिखा। और ये ग्रंथ दोस्तों अधूरा ग्रंथ था क्योंकि इसमें भक्ति काल तक का ही विवरण मिलता है। और दोस्तों इस ग्रंथ का रचनाकाल रखा गया 1938, ठीक है। ये हो गया आपका। मिश्र बंधु की बात करें तो हिंदी साहित्य का इतिहास मिश्र बंधु विनोद का ही एक संक्षिप्त रूप है, इसको याद रखो। हजारी प्रसाद द्विवेदी जिनका की जन्म हुआ था 1907 में, 1907 में जन्म हुआ था हजारी प्रसाद द्विवेदी। और हजारी प्रसाद द्विवेदी के बारे में कई बार अपन ने पढ़ा है, कई लोगों ने बताया है। भक्ति काल के बारे में कहा कि भक्ति काल का जो उदय था वो दोस्तों बाहरी आक्रमण की देन, किसी ने किसी ने मुस्लिम मुस्लिम आक्रमण की देन माना, ठीक है। लेकिन हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा था कि मैं जोर देकर कहना चाहता हूं कि हिंदी साहित्य का इतिहास वैसा ही रहता दोस्तों जैसा कि आज है। अगर मुस्लिम आक्रमण ना भी हुए होते तब भी वैसा ही रहता जैसा कि आज है। ये हजारी प्रसाद द्विवेदी का कथन कई बार पूछा गया, इसको याद रख लेना। इन्होंने तीन ग्रंथ लिखे दोस्तों, कौन कौन से लिखे? एक तो हिंदी साहित्य की भूमिका लिखी 1940 में, हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास लिखा उन्नीस सौ बावन में, और हिंदी साहित्य का आदि काल भी इन्होंने लिखा उन्नीस सौ बावन में, ठीक है। तो ये आपको हजारी प्रसाद द्विवेदी के बारे में भी याद रख लेना कि हजारी की भूमिका 40 की हो गई, हजारी की भूमिका 40 की हो गई, ठीक है, इसको अपन को याद रख लेना है। अब यहां पर आते हैं, अब यहां पर आपको लेना है कोर्स, आपको फिर से लेना होगा सब्सक्रिप्शन में हेमा जी, ठीक है। डॉक्टर लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने आधुनिक हिंदी साहित्य नामक साहित्य इतिहास का प्रणयन किया। इसमें 1850 ईस्वी से 1900 ईस्वी तक के साहित्य विकास की शोधपरक है अध्ययन सामग्री दोस्तों इसमें उपलब्ध है, ठीक है। जिनका सब्सक्रिप्शन समाप्त हो गया है, क्योंकि एक बार जब आप कोर्स लेते हो तो उसकी वैलिडिटी एक साल होती है, यानी कि जब से आपने कोर्स लिया है जिस डेट से, उस डेट तक आपका सब्सक्रिप्शन चलता है। फिर आपका खत्म हो जाए तो आपको फिर से पुनः अध्ययन करने के लिए फिर से कोर्स में एडमिशन लेना पड़ता है, ठीक है। तो अभी 1200 फीस है, जिनको भी लेना है वो ले सकते हैं और अध्ययन कर सकते हैं, ठीक है। डॉक्टर कृष्णलाल ने आधुनिक हिंदी साहित्य का विकास नामक ग्रंथ का प्रणयन किया और इन्होंने दोस्तों इसमें 1900 ईस्वी से 1925 ईस्वी तक के हिंदी साहित्य के विकास का सूक्ष्म, निष्पक्ष तथा आलोचनात्मक विवेचन किया। किसने किसने दोस्तों? डॉक्टर कृष्णलाल ने। और आधुनिक हिंदी साहित्य का विकास नामक, आधुनिक हिंदी साहित्य का विकास नामक इन्होंने ग्रंथ लिखा था, ठीक है, ये याद रखो। और हिंदी साहित्य के प्रमुख ग्रंथों को अपन अब पढ़ने वाले हैं, तो आपने पढ़ा होगा हिंदी भाषा और साहित्य का इतिहास, हिंदी भाषा और साहित्य का इतिहास, इसके रचनाकार कौन है? तो चतुरसेन शास्त्री। अब एक चीज याद रख लेना, अपन ने देखा कि बहुत सारे विद्वानों ने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा। अब हिंदी साहित्य, हिंदी भाषा और साहित्य का इतिहास, विश्वास विजय शंकर जी आपका सिलेक्शन नहीं हुआ किसी भी एग्जाम में क्या? हिंदी भाषा और साहित्य का इतिहास चतुरसेन शास्त्री, चतुर कौन सा व्यक्ति लिखेगा? चतुर व्यक्ति लिखेगा। हिंदी भाषा और साहित्य का इतिहास कौन लिखेगा? चतुर व्यक्ति लिखेगा, क्योंकि साहित्य का इतिहास तो सब लिख रहे, इसमें भाषा का इतिहास भी आ गया, इसलिए चतुर व्यक्ति ही लिखेगा, ठीक है।
ये हो गई। तो जसवंत जी ऐप में देखा करो, ऐप में जाओ, चैट का ऑप्शन है, चैट में एक TGT PGT LT grade का ग्रुप बना है, उस ग्रुप में आपको लिंक मिलेगी रोज शाम को पांच बजे, ठीक है। हिंदी भाषा और साहित्य का इतिहास आचार्य चतुरसेन शास्त्री। हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास, इसका रचना काल बताइए क्या है। हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास मैंने अभी आपको बताया, इसलिए आपसे पूछ रहे हैं कि हिंदी साहित्य और उद्भव, हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास, इसका रचना काल, रचना काल, ठीक है। विजय जी का सिलेक्शन हो गया, बहुत बढ़िया। हिंदी साहित्य उद्भव और विकास ये डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी, हजारी प्रसाद द्विवेदी TGT में प्रयागराज कॉलेज मिला है, बहुत बढ़िया, बधाई हो विजय जी, बहुत मेहनत की आपने भी। और हिंदी साहित्य उद्भव और विकास डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी, ये डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी की दोस्तों रचना मानी जाती है और इसका रचना काल क्या है, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बावन, ठीक है। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास की बात करें तो डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त हैं। गणपति, अब एक बात आपको पता होगा कि गणपति जो हैं वो बुद्धि के देवता माने जाते हैं और वैज्ञानिक इतिहास वही लिखेगा जिसमें बुद्धि होगी। बुद्धि होगी तो कौन लिखेंगे, गणपति लिखेंगे, क्योंकि बुद्धि के देवता तो यही हैं, ठीक है। तो हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास किसने लिखा, डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने लिखा, क्योंकि वैज्ञानिक इतिहास लिखने के लिए बुद्धि चाहिए और बुद्धि के देवता तो कौन है, गणपति जी है, ठीक है। ये हो गया। हिंदी साहित्य का समीक्षात्मक इतिहास वासुदेव से है, वासुदेव से है, समीक्षात्मक इतिहास भी लिखा, ठीक है, इनको भी अपन को याद रख लेना है। तो हिंदी साहित्य का समीक्षात्मक, समीक्षात्मक इतिहास वासुदेव ने और आलोचनात्मक इतिहास डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने, ठीक है। हिंदी साहित्य का नया इतिहास किसने लिखा, नया इतिहास, तो नया इतिहास लिखा दोस्तों डॉक्टर राम खेलावन पांडे ने। हिंदी साहित्य का नया इतिहास राम खेलावन पांडे। बोले खेल में हम नया इतिहास बनाएंगे, काहे में, खेल में, खेल में हम नया इतिहास बनाएंगे। तो नया इतिहास कहाँ काहे में बनाएंगे हम, खेल में, तो खेल से बनेगा राम खेलावन पांडे, ठीक है। हिंदी साहित्य का आधुनिक इतिहास किसने लिखा, तो आधुनिक इतिहास लिखा दोस्तों अज्ञेय ने। किसने लिखा, अज्ञेय जी ने आधुनिक इतिहास, ठीक है, इसको याद रख लेना। आधुनिक हिंदी साहित्य की प्रवृत्तियां, आधुनिक हिंदी साहित्य की प्रवृत्तियां नामवर सिंह ने लिखी दोस्तों, नामवर सिंह ने, ठीक है, इसको याद रखो। आधुनिक हिंदी साहित्य की प्रवृत्तियां नामवर सिंह। और हिंदी साहित्य की कहानी प्रभाकर माचवे, किसने लिखी, प्रभाकर माचवे ने लिखी हिंदी साहित्य की कहानी, ठीक है, प्रभाकर, इसको याद रख लेना। हिंदी साहित्य की कहानी बोले प्रभाकर। हिंदी साहित्य की कहानी कहाँ गई, बोले सर नाचबे गई। हिंदी साहित्य की कहानी तो नाचबे गई, नाचबे। तो नाचबे से क्या बनेगी? माचबे, माचबे, प्रभाकर माचबे। ठीक है, अपन ने पढ़ा था ना खरगोश के सींग, किसकी रचना? बोले सर प्रभाकर माचबे की। तो माचबे से अपन ने नाचबे पढ़ा था। तो हिंदी साहित्य की कहानी कहाँ गई? नाचबे गई, नाचबे। तो नाचबे से प्रभाकर माचबे, ऐसे याद रखोगे। ठीक है, ये आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास ये कृष्ण शंकर शुक्ल ने लिखा आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास। ठीक है, हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास देखो डॉक्टर बच्चन सिंह ने लिखा दोस्तों हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास। TGT में कुछ कथन इस बुक से आए थे, हिंदी साहित्य के दूसरे इतिहास से कुछ कथन इससे पूछ लिए गए थे। और ये हिंदी साहित्य का, अब बोले सर हमने अपने क्लास के कई स्टूडेंट बोले कि सर हमने बहुत हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ लिया, अब आप हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास लिखो। क्या लिखो? दूसरा इतिहास लिखो। तो मैंने कहा कि बच्चन का काम है क्या दूसरा इतिहास लिखना? बच्चन का काम तो नहीं है दूसरा इतिहास लिखना। ठीक है, तो हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास बच्चन का काम नहीं है, बच्चन का, तो ये बच्चन से ने लिखा, ये भी अपन को याद करना है। हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास, अब देखना एक चीज बताना, हिंदी साहित्य को संक्षिप्त संक्षिप्त पढ़ना चाहते सभी लोग। बोले सर हमारे पास कई बार कॉल आते, सर आप तो हमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बता दो, बाकी इतना सारा कौन पढ़े विस्तृत, पढ़ना ही नहीं चाहते। विस्तृत की जिस दिन बात हो गई क्लास छोड़ के भाग जाते हैं, लेकिन जब पेपर का रिजल्ट आते हैं तो जो भाग जाते हैं वो भाग ही जाते हैं, और जो भागते नहीं हैं वो क्या हो जाते हैं, वो स्थापित हो जाते हैं, सिलेक्शन हो जाता है उनका। ठीक है, इनको भी अपन को याद करना है कि हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास विश्वनाथ त्रिपाठी, विश्वनाथ त्रिपाठी याद रख लेना। बोले सर विश्व के लोग संक्षिप्त पढ़ना चाहते, संक्षिप्त संक्षिप्त, तो संक्षिप्त इतिहास विश्वनाथ त्रिपाठी। हिंदी साहित्य का आधा इतिहास सुमन राजे। अब सुमन क्या होता है दोस्तों, पुष्प या कुसुम, तो अपन को सुमन किसी को आधा नहीं देना, आधा नहीं देना, आधा में बाधा हो जाती है, इसलिए हिंदी साहित्य का आधा, आधा नहीं देना क्या, सुमन, सुमन आधा नहीं देना, इसलिए हिंदी साहित्य का आधा इतिहास सुमन राजे ने लिखा। अब सुमन राजे की बात आई है तो एक क्वेश्चन और हम आपसे पूछ ले रहे हैं कि सुमन राजे किस सप्तक से संबंधित थी, जल्दी से बताइए किस किस से बनता है। सुमन राजे किस सप्तक से संबंधित थी, फटाक से बताओ। हिंदी साहित्य का इतिहास डॉक्टर नगेंद्र, एक क्वेश्चन आता है कि निम्न में से बताइए किसने हिंदी साहित्य का इतिहास नहीं लिखा, तो उसमें उत्तर होता है डॉक्टर नगेंद्र। लेकिन कई लोग कंफ्यूज हो जाते, बोले सर नगेंद्र ने तो हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा, नगेंद्र ने हिंदी साहित्य का इतिहास नहीं लिखा दोस्तों। ठीक है, नगेंद्र ने हिंदी साहित्य का इतिहास नहीं लिखा, बल्कि इन्होंने क्या किया है, संपादन किया है, संपादन किया, इन्होंने लिखा नहीं है, तो इनको याद रख लेना। सुमन राजे चौथे तार सप्तक से संबंधित हैं, बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। तो डॉक्टर नगेंद्र ने हिंदी साहित्य का इतिहास नहीं लिखा, बल्कि इन्होंने संपादन किया हिंदी साहित्य के इतिहास का और हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास। अब संवेदना के बारे में आपको मैंने बताया था कि संवेदना वही प्रकट करेगा जिसको आपका स्वरूप पता है, स्वरूप। अच्छा एक चीज बताना कि आपको जो जानते हैं, आपको कुछ हो जाए, आपके परिवार में कुछ हो जाए, है ना, तो संवेदना कौन प्रकट करते, करता है? जो आपका जान, आपको जानता है। अब जो नहीं जानता वो संवेदना प्रकट करेगा कि अरे राम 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 ऐसा हो गया, नहीं करता ना, तो संवेदना वो ही प्रकट करेगा जो आपका स्वरूप जानता है। तो यहाँ पर हिंदी साहित्य का, हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास, तो संवेदना और संवेदना का दोस्तों संबंध होता है स्वरूप से, स्वरूप से, ठीक है। तो राम स्वरूप चतुर्वेदी, इसको याद रख लेना, ठीक है। हिंदी साहित्य का इतिहास संपादन किया डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा ने। हिंदी साहित्य का मौखिक इतिहास, मौखिक इतिहास का संपादन किया था नीलाभ ने। लेकिन आपको मैं बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण यहां पर बता रहा हूं, जिनको आपको याद रख लेना है, जो आपसे पूछे जाते हैं। हिंदी भाषा और साहित्य का इतिहास, इसको याद रख लेना। हिंदी भाषा और साहित्य का इतिहास बोले सर बड़े ही चतुर व्यक्ति ने लिखा होगा, ठीक है, चतुर तो चतुरसेन शास्त्री हो गए। अब हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास, तो उद्भव और विकास तो आपको पता ही है, बोले सर हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास हजारों बार हुआ, हजारों बार हुआ तो हजारी प्रसाद द्विवेदी। हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास हजारों बार हुआ तो हजारी प्रसाद द्विवेदी। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास कौन लिखेगा? जिसके अंदर बुद्धि होगी, और बुद्धि के देवता तो गणपति हैं, तो गणपति चंद्रगुप्त ने ही लिखा, ठीक है। हिंदी साहित्य का समीक्षात्मक इतिहास वासुदेव सिंह ने लिखा, वासुदेव सिंह ने, ठीक है। हिंदी साहित्य का नया इतिहास, और नया इतिहास लिखेंगे हम काय में लिखेंगे? खेल में, खेल में लिखेंगे तो राम खेलावन पांडे, खेलावन पांडे, या नया नया खेल खेलेंगे हम, नया खेल खेलेंगे तो नया से नया इतिहास और खेल से खेलावन पांडे हो जाएंगे, ठीक है। अब हिंदी साहित्य का आधुनिक इतिहास तो अज्ञेय जी ने लिख दिया। हिंदी साहित्य की प्रवृत्तियां, प्रवृत्तियां नाम बार से बोले, हिंदी साहित्य की प्रवृत्तियों के नाम बताओ। क्वेश्चन जब आपसे पूछा जाता है, क्वेश्चन जब आपसे पूछा जाता है कि आधुनिक हिंदी साहित्य की प्रवृत्तियां, प्रवृत्तियां, अब प्रवृत्तियां ऐसी नहीं पूछी जाती है, ऐसा पूछा जाता है कि हिंदी साहित्य के इतिहास की प्रवृत्तियों के नाम बताओ, नाम बताओ, तो आधुनिक हिंदी साहित्य की प्रवृत्तियां नाम बताना है तो नामवर सिंह ने ये ग्रंथ लिखा, नामवर सिंह ने, ठीक है, नामवर सिंह ने लिखा। अब हिंदी साहित्य की कहानी कहाँ गई? बोले सर नाचबे गई, नाचबे तो प्रभाकर माचबे हो जाएंगे, माचबे, ठीक है। आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास किसने लिखा? कृष्ण शंकर शुक्ल ने लिखा।
हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास लिखना बच्चन का काम नहीं है, तो ये बच्चन से ने लिखा, डॉक्टर बच्चन से ने, इसको याद कर लेना। हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास पढ़ना चाहते सर, बोले कहाँ के लोग, उत्तर प्रदेश बस के लोग नहीं पढ़ना चाहते संक्षिप्त, पूरे विश्व के लोग संक्षिप्त पढ़ना है। बोले जब संक्षिप्त पढ़ने में काम चल रहा है तो क्यों विस्तृत पढ़ा जाए, तो विश्व के लोग संक्षिप्त पढ़ना चाहते हैं, तो हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास कौन लिखेगा, विश्वनाथ त्रिपाठी लिखेंगे। ठीक है, आधा क्या नहीं देना अपन को, आधा सुमन नहीं देना है, सुमन यानी कि पुष्प यानी कि फूल। ठीक है, तो हिंदी साहित्य का आधा इतिहास लिखा सुमन राजे ने, इसको याद रख लेना। ठीक है, तो और ये पूछा जाता है कि हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास, तो संवेदना वही व्यक्ति व्यक्त करता है जिसको आपका स्वरूप पता होता है, तो रामस्वरूप चतुर्वेदी हो जाएंगे। अब इसको याद कर लेना, और इसी प्रकार से अगर आपको ये ट्रिक अच्छी लग रही है तो आप एडमिशन भी ले सकते हैं दोस्तों, और एडमिशन लेकर के इसी प्रकार से बहुत सारी चीजें पढ़ सकते हैं, याद कर सकते हैं, क्योंकि जब हम लाइव क्लास आपको पढ़ाते हैं पेड क्लास में, तो आप मेरा फोकस होता है कि अधिकांशतः आपको क्लास में ही याद हो जाए, क्योंकि आपको याद करना पड़ता है दोस्तों, और याद रहता है आपको लाइफ टाइम ट्रिक से। ठीक है, तो हिंदी साहित्य का बृहत इतिहास नागरी प्रचारिणी सभा काशी द्वारा 16 खंडों में, बाद में 2 खंड और प्रकाशित हुए। तो कुल मिला के अगर ऑप्शन में कभी-कभी 18 दिया रहता है, कभी-कभी 16 दिया रहता है, तो ऑप्शन अनुसार आपको उत्तर यहां पर लगाना है। ठीक है, अगर आपके उत्तर में 16 दिया जाए कि हिंदी साहित्य का बृहत इतिहास कितने खंडों में प्रकाशित हुआ, 16 दिया है तो आप 16 लगा देना, और 16 ऑप्शन में ना हो 18 ऑप्शन में हो तो आप 18 लगा देना। ठीक है, तो यहां कंफ्यूज आपको होने की जरूरत नहीं है। अब यहां पर देखें काल विभाजन एवं नामकरण के बारे में चर्चा करेंगे, लेकिन उसके पहले हम आपसे पूछेंगे दोस्तों, आपको जल्दी से बताना, 4-5 क्वेश्चन पूछ रहे हैं, हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास किसने लिखा, फटाफट से बताएंगे। और जिन भी साथियों को एडमिशन लेना है वो Self Study Classes ऐप आज ही डाउनलोड कर लें, ऊपर लिंक आपको दी गई है। अब आपको बताना है कि हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास किसने लिखा, हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास किसने लिखा, जल्दी से कमेंट में लिखें फटाफट से, सभी लोग बताएं। फटाफट से आपको बताना है कि हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास किसने लिखा, किसने लिखा है तो बताएं। और आपने बता दिया कि सर दूसरा इतिहास लिखना बच्चों का काम नहीं, आप देखना आपको याद हुआ होगा क्लास में ही, बच्चों का काम नहीं है। तो किसने लिखा, बच्चन सिंह ने लिखा, बिल्कुल सही है। अब आपसे हम पूछ रहे हैं दोस्तों कि हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास किसने लिखा, हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास किसने लिखा, बताएं। pinki शर्मा जी, शशि जी, दारसू, सभी लोग बताएंगे, बताएं हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास किसने लिखा है। विश्वास मलिक जी बताएं, और देखते हैं किस किस को याद हुआ है, कितना कितना याद हुआ है। ट्रिक तो अपनी चलती ही है और ट्रिक में अगर याद आपको हो रहा है तो बहुत बढ़िया ऑप्शन आया कि सर वैज्ञानिक इतिहास लिखने के लिए बुद्धि चाहिए और बुद्धि के देवता गणपति हैं, तो अपन ने गणपति चंद्रगुप्त याद कर लिया। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर आ गया आपका। अब आपको बताना है हिंदी साहित्य का दोस्तों आधा इतिहास किसने लिखा? हिंदी साहित्य का आधा इतिहास किसने लिखा बताएं। बहुत बढ़िया तरीके से आप लोग उत्तर बता रहे हैं। कुछ चार पांच क्वेश्चन हम आपसे पूछ रहे हैं। सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों चैनल को, वीडियो को लाइक कर देना। और अगर आपको दोस्तों पीडीएफ नोट्स परचेस करना है तो आप ऐप में जाकर के पीडीएफ नोट्स भी परचेस कर सकते हैं, उनकी पीडीएफ प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। या आपको कोर्स में एडमिशन लेना है जिसमें लाइव क्लासों के माध्यम से हम आपको पढ़ाते हैं, तो आप उसमें भी एडमिशन ले सकते हैं बारह सौ रुपये में। बारह महीने का एक कोर्स रहता है आपके लिए। तो आपने बताया सर हिंदी साहित्य का आधा इतिहास लिखा सुमन राजे ने, बिल्कुल सही आंसर आ गया। ठीक है, अब थोड़ा सा और हम आपसे पूछते हैं दोस्तों कि आपको बताना है कि आधुनिक हिंदी साहित्य की प्रवृत्तियां, आधुनिक हिंदी साहित्य की प्रवृत्तियां ये ग्रंथ किसने लिखा? आधुनिक हिंदी साहित्य की प्रवृत्तियां ग्रंथ किसने लिखा? फटाक से आपको कमेंट लिखना है। सतीश त्रिपाठी जी बताइए, बताएं सभी लोग। मदन जी, हिंदी साहित्य का, हिंदी साहित्य, आधुनिक हिंदी साहित्य की प्रवृत्तियां, आधुनिक हिंदी साहित्य की प्रवृत्तियां ये ग्रंथ किसने लिखा है? आपको कमेंट में लिखना है और एक बार जल्दी से दोस्तों अपने मित्रों तक शेयर कर देना है, जिनको भी एडमिशन लेना है वो ले सकते हैं। और उत्तर आया है सबसे पहले कल्पना जी का, बहुत बढ़िया आंसर आया कि सर नामवर सिंह ने आधुनिक हिंदी साहित्य की प्रवृत्तियां नामक ग्रंथ लिखा है, जो आपने बिल्कुल सही आंसर बताया। ठीक है, अब कुछ एक और क्वेश्चन में आपको पूछ रहे हैं दोस्तों, आपको बताना है, सभी लोग बताएंगे कि हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास किसने लिखा? हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास किसने लिखा? फटाफट से बताएंगे आप लोग। और Self Study Classes ऐप को डाउनलोड कर लें, जहां पर दोस्तों आपका अब रविवार और गुरुवार को आपकी टेस्ट सीरीज भी स्टार्ट है, तो वो 2020 टेस्ट सीरीज निरंतर चलती रहती है आपकी। तो आपको यहां पर हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास किसने लिखा, ये आपको कमेंट में लिखना है। कुरैशी जी बताइए, यस गौर जी, कृपा जी बताएं, ब्रजेश कुमार जी, आपको बताना है और लाइक कर देना है और आपका राइट आंसर हो जाएगा कि सर संक्षिप्त तो विश्व के लोग पढ़ना चाहते, विश्व के लोग पढ़ना चाहते हैं तो विश्वनाथ त्रिपाठी आपका बिल्कुल सही है। फिर आगे चढ़ते हैं, हिंदी साहित्य का नया इतिहास किसने लिखा? हिंदी साहित्य का नया इतिहास, देखो कैसे ही आपको क्लास में याद होती जाती हैं वस्तुएं, याद होती जाती हैं दोस्तों ये ग्रंथों के नाम। तो हिंदी साहित्य का नया इतिहास किसने लिखा, आपको कमेंट में लिखना है और जल्दी से आपको बताना है कि किस प्रकार से आपको याद हुए, कैसा लगा ये सेशन अपना। रोज रात्रि नौ बजे आपको पढ़ना है, self study classes app download करना है। हिंदी साहित्य का भी अपना ऐप है, उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हो। हिंदी साहित्य का ऐप आप प्ले स्टोर में सर्च करेंगे, ठीक है। तो आपने उत्तर बताया है, सुषमा शुक्ला जी ने बताया सबसे पहले, ठीक है। और बीनू जी ने बताया कि सर हिंदी साहित्य का नया इतिहास यानी कि राम खेलावन पांडे, राम खेलावन पांडे बिल्कुल सही बताया। हिंदी साहित्य की कहानी ये ग्रंथ किसने लिखा दोस्तों? हिंदी साहित्य की कहानी, हिंदी साहित्य की कहानी ये ग्रंथ किसने लिखा? फटाक से आपको बताना है, एक बार जल्दी से लाइक कर देना है। हिंदी साहित्य की कहानी, कहानी इस ग्रंथ के रचनाकार कौन है, आपको कमेंट में लिखना है। लास्ट प्रश्न है आपका, बताएं। पंजाब मास्टर कैडर भी जल्दी ही आने वाला है, एलटी ग्रेड भी आपका आने वाला है, साथ ही राजस्थान में आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड की वैकेंसी भी आने वाली है। तो आप लोग अपनी तैयारी निरंतर जारी रखें, तैयारी में कोई कमी आपको नहीं छोड़ना है क्योंकि वैकेंसी भरपूर आने वाली है। तैयारी जारी रखें, निरंतर रखें। और आपने बताया कि सर हिंदी साहित्य की कहानी नामक जो ग्रंथ लिखा है वो लिखा है प्रभाकर माचवे, क्योंकि हिंदी साहित्य की कहानी कहाँ गई? नाचबे गई। नाचबे गई तो नाचबे से क्या बनेगा? प्रभाकर माचवे, माचवे बनेगा। बहुत बढ़िया, इतने अच्छे से आप लोगों ने पढ़ा है और इतने अच्छे से उत्तर आप लोगों ने बताया कि मुझे भी अब विश्वास हो गया कि हम जो क्लास में पढ़ते हैं वो आपको याद हो जाता है। कुछ लोगों को पहले से याद थे, कुछ लोगों को क्लास में याद हो गए, मतलब दोस्तों आप लोगों को याद हो रहे हैं। बिल्कुल सही है रंजना जी, बिल्कुल सही आस्था जी, मीनाक्षी कुमारी जी, श्याम पंडित जी, बहुत बढ़िया राधिका जी, धन्यवाद यश जी, कल्पना जी, सभी साथियों के लिए धन्यवाद। लाइक करें और जुड़े रहें। इन कोर्सेस में से जो भी आपको कोर्स लेना है, ये हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स है जिसमें आपके लिए रिकॉर्डेड कोर्स मिलता है, जिसमें आपके लिए लाइव क्लासें मिलती हैं, जिसमें आपके लिए दोस्तों टॉपिक वाइज टेस्ट भी मिलते हैं, डाउट्स वाली क्लासें भी मिलती हैं, जिसमें आपको ट्रिकी वीडियो अलग से क्वेश्चन सीरीज के वो भी मिलते हैं, ठीक है। इसमें आपके लिए ग्रुप रहता है डिस्कशन के लिए हिंदी साहित्य का ये संपूर्ण कोर्स। ये 1200 में 12 महीने का कोर्स रहता है। 1200 में आप 12 महीने बिल्कुल आराम से रेगुलर अध्ययन कर सकते हैं। तो हिंदी साहित्य के संपूर्ण कोर्स में आज ही एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल 10 दिसंबर तक एलटी का नोटिफिकेशन आ सकता है, बिल्कुल सही है, ठीक है, बहुत बढ़िया रेखा जी, बहुत बढ़िया।
जन्म पर बनाएंगे कल्पना जी, बिल्कुल बनाएंगे। जन्म पर तो मैंने बहुत सारे कवियों का जन्म आपको याद करवा दिया है, जैसे अपन पढ़ते बालकृष्ण भट्ट बोले सर 1844, ठीक है, उसके बाद भारतेंदु जी 1850 पहुंच जाते हैं। प्रताप नारायण मिश्र की बात करें, बचपन से लेकर 55 तक अपन ने प्रेमघन, तो प-, प्रेमघन बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन का 55 होता 1855, 56 में प्रताप नारायण मिश्र का, जगमोहन का उन्नीस सौ अठारह सौ सत्तावन में अपन पढ़ लेते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से अठारह सौ नवासी में अपने दोस्तों राम नरेश त्रिपाठी का भी जन्म हुआ, जयशंकर प्रसाद का भी जन्म हुआ, अठारह सौ संतानवे में निराला का पढ़ लेते हैं अपन, ठीक है। अठारह सौ छियासी में अपन दोस्तों मैथिली शरण गुप्त का जन्म पढ़ लेते हैं। उसके बाद दोस्तों अठारह सौ उन्नीस सौ में अपन सुमित्रानंदन पंत को पढ़ लेते हैं, 1905 में रामकुमार वर्मा को पढ़ लेते हैं, सात में महादेवी वर्मा को पढ़ लेते हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी को पढ़ लेते हैं 1907 में। ऐसे बहुत सारे मैंने आपको जन्म तो क्लास के दौरान ही याद करवा दिए, कई बार आपको होते हैं, ठीक है। तो सुमन पाल जी एडमिशन लेने के लिए आपको ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, Self Study Classes, और आप दोस्तों पढ़ सकते हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया। तो इसी प्रकार से पढ़ें और पढ़ते रहें, अध्ययन करते रहें और निरंतर दोस्तों आगे बढ़ते रहें। खेल खेल में अपना उद्देश्य, खेल खेल में बहुत सारी रचनाएं याद हो जाएं, बहुत सारे कवियों के जन्म याद हो जाएं, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं, ठीक है। तो जिन भी साथियों ने Self Study Classes का ऐप डाउनलोड नहीं किया वो Self Study Classes का ऐप डाउनलोड कर लें। हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स मात्र 1200 में 12 महीने के लिए है, ठीक है। और दोस्तों आपका भारतेंदु युग की जिनको भी पीडीएफ, अ, प्रिंट आउट निकलवाना, उनके लिए पीडीएफ कोर्स भी दोस्तों लॉन्च किए गए हैं। तो पीडीएफ कोर्स के आप प्रिंट आउट निकल परचेस करके प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया। बाल गोविंद जी, दारसू जी, कल्पना जी, कॉमेडी गुरु जी, सुगंधा कुमारी जी, लवली ठाकुर जी, सौरभ वर्मा जी, सभी साथियों को धन्यवाद। लाइक करें वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर जरूर करें, ठीक है। जय हिंद।